नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की तरफ से क्या कुछ आप लोगों के लिए अपडेट है, जो कि अमीन कानूनगो और क्लर्क विभाग में जो वैकेंसियाँ रद्द की गई थी और जिसमें कि बोला गया है कि फिर से हम दोबारा से इसमें आवेदन की प्रक्रिया करेंगे, तो उसी के रिगार्डिंग हम चर्चा करेंगे कि आप लोगों की जो आवेदन की जो प्रक्रिया है वह कब से होने जा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थियों के कमेंट्स आ रहे हैं टेलीग्राम ग्रुप में भी और वीडियो कमेंट में भी, कब से हमारा जो ऑनलाइन की जो प्रक्रिया है, जो आवेदन करने की जो प्रक्रिया है, कब से स्टार्ट होने जा रहे हैं। जैसे कि LRC विभाग ने जो आयोग है उन्होंने साफ क्लियरली बोल दिया था कि हम फिर से इसकी आवेदन की प्रक्रिया करेंगे और इसका जो बेस है वो बीसीसी को सौंपा है। आप सब देख सकते हैं, जैसे कि जिस समय में ये कैंसिल आउट किया गया था उसमें भी बीसीसी बोर्ड को यह दिया गया है कि आप सारे वैकेंसी, जो चार वैकेंसी है, चारों को आप एग्ज़ाम कंडक्ट के माध्यम से एग्ज़ाम जो लेंगे उस माध्यम से अलग से विज्ञापन निकालिए। तो आपका जो विज्ञापन है वो बीसीसी है फिर से दोबारा से निकालने जा रही है और बहुत सारे अभ्यर्थी केस के भी करें कि केस भी करेंगे। तो केस करने से हमने आपके सारे इम्पैक्ट भी बता दिए। यदि हम केस करने जाएंगे तो आपको समय देने होंगे, मार्क आधार पर बहाली मिल जाएंगे, क्योंकि बीटीएससी हाल में भी एक वैकेंसी निकाला, वो भी मार्क आधार पर ही करने जा रहे हैं। तो आप लोगों का तो जो कह सकते हैं कि ये कॉन्ट्रैक्चुअल संविदा पर वैकेंसी है, लेकिन संविदा पर भी है तो आप लोगों को परमानेंट परमानेंट निश्चित रूप से हो जाएगा, क्योंकि कुछ दिन पहले ही जैसे कि बिहार के जितने भी संविदा कर्मी है वो तेजस्वी यादव जी से मांग की है कि हम लोग का जल्द से जल्द परमानेंट कीजिए। तो इसके लिए आप लोगों को बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। यदि बात करें फॉर्म फिल की, जो कि ऑनलाइन जो दोबारा से जो प्रक्रिया होंगे, तो इसके रिगार्डिंग बीसीएससी ही सारा अपडेट जारी करेगा, चाहे वो आपके विज्ञापन हो, चाहे एग्ज़ाम डेट हो, चाहे आपके जो सिलेबस के रिगार्डिंग क्या कुछ डिटेल्स रहेंगे, वो सारे कुछ बीसीएससी आप लोगों के रिगार्डिंग जारी करेंगे, जो कि जो आपको इस मंथ के लास्टली आप लोगों को देखने को मिलेंगे। जैसे कि हम बात करें सिलेबस डिटेल्स के, तो सिलेबस का भी डिटेल्स बीसीसी ही सौंपें, बीसीसी ही जारी करेगा और बीसीसी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएंगे। तो आप लोगों को चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें अभी तक आपने जितने भी एंट्रेंस एग्ज़ाम लिया है बीसीसी, किसी भी एग्ज़ाम में आप सबको पता है, क्योंकि आप सब भी इसी के थ्रू एग्ज़ाम देकर आए हैं, तो अभी तक इसका कभी भी पेपर लीक होने का मामला सामने नहीं आया है। तो इसमें आप लोगों को तो बिल्कुल भी चिंता नहीं करना है। यदि हम मार्क आधार पर बात करें कि आप लोगों के मार्क आधार पर क्या बहाली होंगे, जैसे कि मार्क आधार पर था तो सारे अभ्यर्थी का लगभग हो ही जाता, जिनको मार्क अच्छे थे तो उन सारे अभ्यर्थियों को मन में है कि नहीं हम लोगों के लिए फिर से फाइट आ गया, पढ़ना पड़ेगा। जैसे कि हम लोग का माइंडसेट नहीं था, हम क्योंकि सबको पता था कि अमीन का वैकेंसी आएगा तो मार्क आधार पर ही आएगा, तो उसी तरह उसी अकॉर्डिंग सब अपनी तैयारी और अपने जो आगे की जो प्रोसेस थी क्या करना है उसके अकॉर्डिंग सारे वर्क कर रहे थे।
तो किसी को भी ये अनुमान नहीं था कि हम लोग को एग्ज़ाम देने होंगे, क्योंकि अभी तक इसका सिलेबस ही नहीं बना है। और बीसीसी जो ना सत्रह सौ सड़सठ वाले जो अमीन के पोस्ट थे, उनकी जो वैकेंसी, उनकी जो एग्ज़ाम लिया था तो उसमें कुछ अलग बात था, उसमें नॉन टेक्निकल वाले इशू थे, इसमें टेक्निकल वाले इशूज़ है, तो इसके सिलेबस उसके सिलेबस में बहुत सारा डिफरेंस आपको देखने को मिलेंगे। तो ऐसा नहीं है कि और जो कि इसमें भी यदि बात करें तो इसमें भी समय लगा था, क्योंकि उसमें भी केस हो गया था एग्ज़ाम देने के बाद भी। इस वैकेंसी में भी फ़िलहाल में ये कह सकते हैं बीस दिसंबर को इसका केस क्लियर हुआ है, जो कि उन्नीस का ही वैकेंसी था, तो बाईस में जाके क्लियर हुए हैं। तो आप सब समझ सकते हैं कि केस होने पर समय लगता है। तो यदि आप लोग चाहते हैं केस करना तो कर सकते हैं, निश्चित रूप से आप लोगों की जीत होंगे, क्योंकि मार्क आधार पर बहाली मिल सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा समय देने होंगे। हो सकता है कि जल्द भी सुनवाई हो सकते हैं, जैसे कि हम बात करें अभी btsc je का ही, तो उसका कितने लंबा केस जा रहा है, और वही तीन जनवरी को सुनवाई था, उसको डायरेक्ट अगला जो हेयरिंग दिया है वो चौदह फरवरी कर दिया। ऐसे करके यदि पाँच डेट भी दिया तो एक साल गैप हो जाएंगे, तो इसी लेकर समय लग जाते हैं। लेकिन आप सबको ध्यान देने होंगे, यदि बीसीसी इस महीना के अंत में यदि सारे कुछ एडवर्टाइजमेंट यदि और एडवर्टाइजमेंट जो विज्ञापन निकालेंगे और सिलेबस की डिटेल्स निकालेंगे, उसमें आप लोगों को दिक्कतें होंगे या इस महीना में देरी लगाएंगे तो आप लोग केस निश्चित रूप से कर सकते हैं। और वैसे आप सबकी विचार क्या है वो कमेंट सेशन में लिखें। यदि आप केस करके आप अपना जो मार्क आधार पर लेना चाहते हैं या एग्ज़ाम देकर आप लोग जो क्वालिफाई करके जाना चाहते हैं, ये तो आप लोग पे डिपेंड करते हैं। तो जो भी एलआरसी से रिगार्डिंग अपडेट्स हमें पता चलते रहेंगे, हम सारे अपडेट्स आपको बताएंगे। और आपके मन में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेशन में लिख सकते हैं। तो चलिए हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अभी तक लेते हैं, thank you.